पापा, मैं जल्दी वापस आ जाऊंगी, तक तक आप अपना ध्यान रखना है। खाना टाइम पर खाना और मैंने मेड से बोल दिया है, वो आपकी समय समय पर याद दिलाती है। सनाया कार में बैठते ही उनके फिक्र में बोली, तो राम मुस्कुरा कर उसके सर पे अपना हाथ रख देते हैं। पल भर में कार वहाँ से चली जाती हैं, और वे वहाँ अकेले खड़े रह जाते हैं, सामने से कार निकल कर हाईवे रोड पकड़ चुकी थी, और इधर राम हॉल में आकर सुमित्रा जी के बड़े से तस्वीर के सामने खड़े हो जाते हैं, वे एक टक सुमित्रा जी के तस दिल्ली एरपोर्ट पे एक साथ पांच जन उत्रे, बाहर आते हैं तो वहाँ चार ब्लेक ओडी और रोल्स रोयस खड़ी थी, रनबीर, सनाया और उनका बेटा, अर्चना और अभिजित, पांचों आज एक साथ दिल्ली को देख रहे थे, किसी ने कहा कहा हुआ, दिल्ली दि हवा ही कुछ ऐसी थी, कि हर कोई दिल्ली की तारीफे करने से खुद को रोक नहीं सक्या है, दिल्ली की हवा में बात ही कुछ ऐसी थी, सनाया तो अपने सामने दिखी को देख लगी खुस हो गई थी, रनबीर के साथ साधी के बाद उसका ये पहला ट्रिप था, या जो भी क अर्चना खोई हुई थी, वह कैसे ही हामें अपना सिर हिलाती है, तो अभिजीत उसे देख मुस्कुरा देता है, फिर उसके बालों पे किस कर देता है, अच्छा अभिजित, तो हम चलते है, रनबीर अचानक से अभिजीत से बोला, कहा भाई, आप हमारे साथ नहीं चल रहे, अर्चना ये सुन ना समझी से बोली, तो रनबीर हलकी मुस्कान के साथ बोला, नहीं छोटी, डैड का पहले से दिल्ली में कई अपार्टमेंट पहले से खरीदे हुए है, रुमानी अपार्टमेंट, जहा डैड और मा दोनों पहली बार दिल्ली रहे थे, हमवर जा रहे है अब कुछ दीन हम वही रहने वाले है, लेकिन हम तुमसे मिलने आते रहेंगे, रनबीर कहा, तो अर्चना का मन खराब हो गया, लेकिन वह अपने चहरे पे मुस्कान ओड़े, उसके बाद को मान लेती है, वह समझ रही थी कि यहां उसका भाई, अपने कामों से आया था आखिर में अर्चना इसके गले से लग जाती है, तभी उसके आँखों से आँसू की दो बूंदे छलक आती है, जिसे वो अच्छे से छुपाती हुई, मुस्कुरा देती है, इसके बाद अर्चना सनाया से गले मिलती है, फीर बेबी को सीने से लगा कर अपनी आँखे इस वक्त अर्चना के साथ भी वैसा ही हो रहा था, प्यार है उसका अभिजीत, उसे पाने के लिए कई रिष्टे पिछे छोड़ने पड़े, और देखो घर की दहलीज लांगते ही अर्चना पर आई हो गई कुछ ही देर में एक बड़ी गाड़ी जिसे रनबीर ने पहले से ही खरीद कर यहां मंगवा लिया था, वह गाड़ी एक ओडी न्यू डिस्टेनो मॉडल थी, जिसे वह अपनी बहन को देना चाहता था, अभिजीत ने भी इंकार नहीं किया और उसे ले लिया, एधर अभिज जिसे वो जल्दी से पोंच लेता है, सनाया कुछ नहीं कहती है और वे सब गाड़ी में आकर बैठ जाते है, गाड़ी में बैठते ही सनाया सामने बैठे घुंगराले बाल वाले लड़के को देख तोड़ा असज हो जाती है और अपने एक हाथ को रनबीर के बाजू में कस लेती है क्योंकि सामने बैठा मानव उसे ही देख कर मुस्कुरा रहा था, सनाया को असहज होता देख कर रनबीर उसे निर्मल कराता है तो वही उसके गोद में बैठा छोटा सा एक साल तीम महीने का उसका बेटा राम आखे छोटी करके मानव को घूरता है, जैसे कह रहा हो आखे नीची, वलना आखे फोल दूंगा, खैर वह बोल तो नहीं सकता था, लेकिन अगर बोलता तो वह यही बोलता वाइफी यह मानव है, मानव, यहां हमारे काम को देखता है, अब से यह हमें एसिस्ट करेगा, रनबीर ने जब कहा तो सनाया मानव को उपर से नीचे तक देखती है एक लड़का जो अतरंगी रंग बिरंगे कपड़े पहने, हाथ में एक घड़ी, वो भी कई रंगों के गुंग्राले बाल, जो भूरे दिखाए दे रहे थे चेहरे पे एक गोल चस्मा था, उसे देख कोई नहीं कह सकता था, कि ये, छोड़ो, ये ऐसा ही है, पर काफी खुला हुआ है, उसे शांत रहना पसंद नहीं, हर वक्त बगबग करना, उसे पसंद है सनाया का परिचय करा, फिर राम का परिचय कराने के बाद, रनबीर उससे कहता है, मानव, मैंने जो कहा था, वो किया यस बॉस, हो गया, मैंने रुमानी अपामेंट की साफ सफाई करवा दिया है और वहा के सारे फनीचस भी चेंज करवा दिये है बाकी सारे अरेंजमेंट हो गए है और जो रह गया है वो आज शाम तक हो जाएगा गुड, लेकिंग बॉस, आपने वही रहने का प्लान क्यूं बनाया आपके पास तो उससे भी अच्छे अच्छे आप्शन्स थे आपके पास लेक्जरियस होटल्स है, अपामेंट्स है तो फिर ये क्यूं इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है तुम बस अपने काम पे फोकस करो, सौरी बॉस, मानव ने कहा और सर जुका लिया, तभी सनाया के गोद में बैठा राम जो कब से उसे ही घूरे जा रहा था, वह उसकी गोद से उतरने की कोशीश करने लगता है, सनाया कुछ समझ पाती की वह जल्दी से उतर घुटने के बल चल कर मानव के गोद मे चद कर बैठ जाता है और उसे गोर से देखने लगता है, मानव तो हडबढ़ा कर उसे देखने लगता है, उसके हाथ हवा में उठे हुए थे, और वह पीछे की तरफ अपने शरीर को धकेले हुए थे, बेबी, ममा के पास आओ, सनाया उसे लेने के लिए हाथ आगे बढ़ आवाज में ना बोलता है और मानव के सर पे चड़ने लगता है, रनबीर हाथ बांध कर बस अपने बेटे को ये सब करते हुए देखते रहता है, तो वही सनाया रनबीर को देखने लगती है, कि वह उसे रोक क्यों नहीं रहा, राम जैसे तैसे करके उपर चड़ने की कोश तो करता है, लेकिन कार के छट से टकराने के बाद वह फिर से मानव के गोद में आ जाता है, जिसके बाद उसका मूँ बन जाता है और वह फिर से सनाया के गोद में जाकर अच्छे से बैठ जाता है, मानव कुछ समझ तो नहीं आया, पर जैसे ही उसने राम के हाथ को देखा तो वो चौप जाता है, क्योंकि राम ने अपनी मुठकी कस रखी थी, जिसमें उसके कुछ गुंग्राले बाल थे, मानव के हाथ अचानक से अपने सर जाता है और अगले ही पल उसे दर्द का आभास होता है, एधर राम उसे देख शातिर मुस्कान लिए, अपने हाथ हीरो की तरह जाड़ देता है, फिर उसे आँखें चड़ा कर देखने लगता है, रनबीर को ऐसा कुछ होने का पहले से ही आभास हो चुका था, माना मन ही मन उसे घूरते हुए देख कर कहता है, उसका बदला मैं लेकर रहूंगा, मेरे बाल, आज ही मैंने बनवाए थे, कहते हुए वह बेचारा सा मूँ बना लेता है, दूसरी तरफ, अर्चना अभिजीत के साथ फ्लेट में आ चुकी थी, 3BH के फ्लेट अंदर से काफी सुन्दर था, अर्चना हर एक रूम को, हर एक कोने में जाकर कर अच्छे से चारों तरफ देखती है, तभी अभिजीत उसे पीछे स अपने बाहों में कसते हुए उसके कान को चूम लेता है, जिससे अर्चना एकदम से जड़ हो जाती है, बीवी, बसंद आया, अर्चना थिठकी हुई थी, अभिजीत के करीब होने से उसकी धड़कने बढ़ गई थी, जिस वजह से वह कुछ बोल नहीं पाई, लेकिन अभ अर्चना की सांसे अटक सी जाती है, बीवी मुझे भूक लगी, तलब मेरी बढ़ती ही जा रही है, अभिजीत मधोशी में बोला, अर्चना को जैसे ही उसके बातों का मतलब समझ आया, तो उसके कान लाल हो गए, चहरे सुर्ख हो आया, और अगले ही पलवह मुड कर अभि जीत के होंट अपने आप ही खिल उठे, अभिजित आने वाले खत्रे से बेखबर था, वह चिंता से मुक्त था और शांत भी, उसे बस इस पल को अर्चना के साथ जीना था, जबकि उसके आने से पहले ही उसके खाते में सबसे पड़ा केस आने वाला था, जो शायद उसकी जिन्दगी बदल दे, अगली सुबह, सूरज सर पे था, अर्चना बेतर्तीब धंग से अभिजित के सिने पे सर रख कर सोई हुई थी, हलकी हलकी आ रही सूरज की लालिमा, उसके चहरे पे पड़ रही थी, जिस वजह से बार बार अभिजीत के सिने पे अपने चहरे को कर रही थी, अभिजीत कसमसाता हुआ अपने आँखों खोल देता है, तो सबसे पहले इसे अर्चना की खुबसूरत सा चहरा दिखाई देता है, उसके चहरे पे समाइल आ जाती है और वहौले से उसके माथे को चूम लेता है, अर्चना अपने हाथों को मजबूती से उसके बाहों में कसे हुए थी, अभिजीत अभाथों को अलग कर, धीरे से उसके सर को तकिये पे तकिये पे रखुट जाता है, और अर्चना को नजर भर देख कर बात्रूम में चला जाता है, उसे आज ओफिस ज्वाइन करनी थी, थोड़ी देर बाद जब वह टौवल लपेटे कमरे में आया तो अर्चना अभी भी घोड़े बेच कर सो रही थी, उसके बाल पूरे बिखड़े पड़े थे, कुछ उसके चेहरे पे, तो कुछ उसके गले पे थे, जिन्हें देख वह उसके पास आया, और उन बालों को साइड करते हुए बड़े ही प्यार से बोला, अभी जित उससे अलग होता है, उसके दिमाग पे कुछ शरारत पाक था था, उसने बैट को पकड़ा और एकदम से खीच, अर्चना को अपने बाहों में उठा लिया, अर्चना चौकते हुए हरबड़ा कर उठी, तभी अभी जीत ने उसे फिर से बैट सीट से कवा कर दिय क्या हुआ बीवी, ये कहते हुए अभी जित के चहरे पे आये शरारत को अर्चना बखूबित देख पा रही थी, वो सर्माहट और गुसे से मुह फुला, उसके सीने में छुपा लेती है, उसकी क्यूट सी हरकत देखकर अभी जित हंस देता है, तभी अर्चना चिटते हु कोई कहती है, बेशरम आदमी, भला ऐसे भी कोई उठाता है, अभी जित, अर्चना को देख शरारत भरे लहजे में कहता है, ऐसे कैसे बीवी, तुम्हारा मतलब? अर्चना के गाल फिर से लाल पड़ गए, वह कैसे कहे कि उसने इस वक्त कुछ नहीं पहना है, अभी जित के इस हरकत से अर्चना की सांसे अटक सी गई थी, बीवी, तुम सर्मा रही है, चुप हो जाए, मुझे शर्मा रही है, कैसी शर्म बीवी, मैंने तो सब देख लिया है, बेसमा आदमी अपना शर्म बेच कर आए है, क्या, बीवी से भला ऐसी बाते करते है, लेकीन मैं तो ऐस इसे ही करता हूँ बीवी, और इसकी आदत डाला लो, क्योंकि अब से मैं ऐसे ही करूंगा, अभिजीत के सर्ती अंदाज और उसके बातों को सुन, अर्चना शर्म से गड़ी जा रही थी, और अभिजीत था जो थामने का नाम ही नहीं ले रहा था, दोनों बातरूम में तो अर्चना की आँखे बंद थी, इतने में अभिजीत ने फिर से शौव को चालू कर दिया, अर्चना थंडे पानी के स्पर्ष से ठिथक सी गई, तो अभिजीत ने इसे अपने बाहों में भर लिया, बीवी, क्या हम एक बार, इस से आगे कुछ अभिजीत कह पाता की अर थोड़ी ही देर में देखते ही देखते दोनों के कपड़े फिर से अलग होकर नीचे सरकते हुए गिर गए और दोनों ही अपने प्यार के मोमेंट में खोसे गए, दरहसल, अभिजीत और अर्चना, दोनों का ही कल रात, फर्स्ट नाइट के साथ साथ, पहली बार भी था, अभिजीत ने अर्चना के साथ काफी नाजुक रहा था, फिर भी अर्चना को काफी दर्ध हुआ था, रात में ही अभिजीत ने खून के धब्बे वाले बेड़ शीट को हटा दिया था, ताकि अगली सुबह जब अर्चना उसे तो वह खून देख कर कही पैनिक ना करने ल कान से लगाते है, तो दूसरी तरफ से गुस्से से भरी आवाज आती है, चीफ, मेरे सबर का इमतिहान क्यों लिया जा रहा है, सर, हम माम को धूदने की पूरी कोशिश कर रहे है, अच्छा तो कहा तक पहुँचा आपका इन्वेस्टिगेशन, क्या, क्या आप सब मुझे क क्या समझे है, मैंने कहा मेरी मीरा मुझे चाहिए और अगर मेरी मीरा मुझे जल्द से जल्द मेरे सामने नहीं हुई तो मैं पूरे दिल्ली में आ लगा दूंगा, आपको जो करना है कीजिए, लेकिन मेरी मीरा को धूंडिये, सर, हम पूरी कोशिश कर रहे है, कोशिश नह अपने माथे को सहलाने लगे, कल रात से लगे हुए है इस केस में, लेकिन अभी तक उन्हें कुछ भी सुराग नहीं मिलाया है, चीफ कमिंग बेल बजाते है, तो एक आदमी वहा आ जाता है, उसके आते ही चीफ गुसे में उसके उपर भड़कते हुए कहते है, क्या कर रहे ह हो तुम सब, हान, अभी तक तुम्हें केस का सी तक नहीं धूंड पाए, और ये नया लड़का, अभी जीत कहा है, इसे इसी वक्त यहां बुलाओ और ना आए हो उसे जाकर लेकर आओ, गो, अभी के अभी निकलो, चीफ का दिमाग फोन आने के बाद जैसे हिल गया था, क् हम माम को धूदने की पूरी कोशिश कर रहे है, अच्छा तो कहा तक पहुचा आपका investigation, क्या, क्या आप सब मुझे क्या समझे है, मैंने कहा मेरी मीरा मुझे चाहिए और अगर मेरी मीरा मुझे जल्द से जल्द मेरे सामने नहीं हुई तो मैं पूरे दिल्ली में आलगा कीजिए, लेकिन मेरी मीरा को धूंधिये, सर, हम पूरी कोशिश कर रहे है, कोशिश नहीं मुझे रिजल्द चाहिए, सामने आप, I want result, अचानक से फोन कट गया, या यूं कहे कि फोन दूसरी तरफ वाले इनसान ने कट कर दिया था, चीफ टेलिफाइन को रख, अपने को सहलाने लगे, कल रात से लगे हुए है इस केस में, लेकिन अभी तक उन्हें कुछ भी सुराग नहीं मिलाया है, चीफ कमिंग बेल बजाते है, तो एक आदमी वहाँ आ जाता है, उसके आते ही चीफ गुसे में उसके उपर भड़कते हुए कहते है, क्या कर रहे हो तुम स हान, अभी तक तुम्हें केस का सी तक नहीं धूंद पाए, और ये नया लड़का, अभी जीत कहा है, इसे इसी वक्त यहां बुलाओ और ना आए हो उसे जाकर लेकर आओ, गो, अभी के अभी निकलो, चीफ का दिमाग फोन आने के बाद जैसे हिल गया था, क्योंकि जिस इ अभी जीत को देखते ही, उसको पकड़ने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाने लगता है, अभी जीत भी उसे देख मुस्कुरा दिया था, वो उसे अपने गोद में ले लेता है, और उसके गाल पे एक किस चिपका देता है, राम अपने गाल को अपें छोटे-छोटे नन हाथ से साफ करते हुए उसे घूर कर देखता है, तो अभी जीत उसे अपनी तरफ घूरता पाकर मुस्कुरा देता है, रनबीर और अभी जीत आकार सोफे पे बैठ जाते है, और बाते करने लगते है, तो तुम ज्वाइन कब करने वाले हो CBI, वैसे मुझे नहीं लगता है तुम जैसे जाबाज ओफिस को उन्हें जादा देर बैठा कर रखना चाहिए, क्या कहते है, अभी जीत साफ साफ समझ रहा था, कि रनबीर उसे चिड़ा रहा है, तब ही वो उसे देखते हुए कहता है, हूँ, तुम्हें तो खुश होना चाहिए, नहीं, आखिर तुम्हा कर रहना, सुना ही होगा, कानून के हाथ लंबे होते है, रनबीर के पास इसका जवाब था, वो तंज कस्ते हुए कहता है, आज जॉइनिंग ले लो, कल हाथ भी लंबे कर लेना, ज्यादा दूर नहीं है, बस ताज महल के इस तरफ तुम हो, और ताज महल के उस तरह में, कह जे मेरे प्यारे साले, अभिजित मुठी कस, आखें भींच लेता है, आखिर रनबीर सही हो तो कह रहा था, क्योंकि हर राह पर अभिजीत को आखिर में जुकना ही पड़ा था, कभी बहन, तो कभी भांजा और फिर प्यार, इन सब के बीच में वह खुद को हार बैठा है, रनबीर उसके गले में हाथ डाल, मुस्कुराते हुए दूसरी बात करने लगता है, वैसे भी वह यहां लड़ने तो आया नहीं था, बस अभिजीत से उसे एक हैल्प चाहिए थी, इधर सनाया की चेन में चली आई थी, और आते ही उससे पूछती है, क्या चल रहा है, भी है, मैं नहीं, और हमेशा से रहेंगी, हमारा रिष्टा पहले था, आगे भी वैसा ही रहेगा, और आप ना, खैर छोड़िये, अर्चना कहते हुए जब रुख गई तब, उसके चेहरे पे आए उदासी को देखकर सनाया ने उसे अपनी तरफ कर उसके गाल पे हाथ सनाया की आखिर अर्चना के मायूस होने का कारण क्या है? सनाया उसे एक्स्प्लेइन करने की कोशिश करते हुए कहती है, इसमें नाराज होने वाली कौन सी बात है, जो तुमने अपना मुह लटका लिया है, वो तो इसलिए कि कही तुम्हें दिक्कत ना हो, फर्स्ट नाइ चोटी मोटी शिकायते हो तो चलता है, पर बड़ी बन जाए, ये होने नहीं देना चाहिए, फैमली अपनी अपनी जरूरतों के लिए कभी नहीं सहारा मांगती है, परिवार एक दूसरे की परवा करते है, एक दूसरे की मदद करते है, खेर, बाहर रनबीर और अभिजीत बस बाते करने में लगे हुए थे, तभी अभिजीत का फोन वाइबरेट करने लगता है, अभिजीत फोन में जब नजरे टिकाता है, तो वहाँ पे CBI मेन ब्रांच लिखा हुआ सो हो रहा था, अभिजीत सोच में पढ़ गया था, वह तो एक गंटे में आकर जवाइन करने नहीं आला था CBI को, तो फीर ये कॉल क्यों, पर इन सब को छोड़व, फोन रिसीव करता है, तो इधर से घबराहट भरा आवाज आता है, क्या आप अभिजीत बोल रहे है, जी हान, सर आपको जल्द से जल्द CBI हेट कॉर्टर आना होगा, क्या बात है, अभी तो मैंने जोइनिंग लेटर भी सबमिट नहीं किया है, सर, आपको अल्रेडी जोइनिंग सेक्सिन डाल दिया गया है, और आधे घंटे में आपका जोइनिंग अप्रूव भी ही जाएगा, इस वक्त आपकी जरूरत है, कॉम फास्ट CBI हेट कॉर्टर, एन ज्वाइन आवर टीम, मालूम, I don't know, वहाँ जाने के बाद ही पता चलेगा, अभिजीत कहता है, तभी रनबीर बोला, मैं भी चलू, अगर तुम, नहीं, मैं संभाल लूनगा, अच्छा, अभिजीत बीच में ही टोग दिया था, अभिजीत पांच मिनट के अंदर रेडी हो जाता है, और CBI हेट क में इस वक्त का माहौल काफी इंटेंस था, CBI ने एक टीम बैठा रखा था, जो एक पर्टेकुल इंपोटेंट फाइल पे काम कर रही थी, इस वक्त वहाँ का हर एक ओफिस परेशान, जल्दी और हरबड़ी में था, सब जल्दी जल्दी काम कर रहे थे, तभी वहाँ हेड ओफिस आते हैं और आते ही सबसे कहते हैं, लिसन बोईज, आधे घंटे में हमें ओफिस अभीजीत ज्वाइन करने वाले है, अभीजीत ही अब आगे इस टीम को लीड करने वाले है, तो इस एवरोन बी प्रिपेर्ड, बिकॉज ही इस ओफिस मैडली, सर, क्या वो इस वक्त हमारी मदद कर सकते हैं, इस वक्त अगर मिस मीरा को धून सकता है, तो वो सिर्फ अभीजीत ही है, ओफिसर के कहते हैं, सब चुप हो जाते हैं, क्योंकि इसके बाद उनके पास और कोई जवाब नहीं था, वक्त का माहौल काफी इंटेंस था, CBI ने एक टीम बैथा रखा थ जो एक पर्टिकुलर इंपोर्टेंट फाइल पे काम कर रही थी, इस वक्त वहां का हर एक ओफिस परेशान, जल्दी और हरबड़ी में था, सब जल्दी जल्दी काम कर रहे थे, तभी वहां हेड ओफिस आते हैं और आते ही सबसे कहते हैं, लिसन बोईज, आधे घंटे में हमें ओफिस अभीजीत ज्वाइन करने वाले है, अभीजीत ही अब आगे इस टीम को लीड करने वाले है, तो इस एवरोन बी प्रिपेड, बिकॉज ही जल्दी, सर, क्या वो इस वक्त हमारी मदद कर सकते है, इस वक्त अगर मिस मीरा को धून सकता है, तो वो सिर्फ अभीज जीत ही है, ओफिसर के कहते है, सब चुप हो जाते है, क्योंकि इसके बाद उनके पास और कोई जवाब नहीं था, महेंगे होते है, वो लोग जिन्हें घड़ी देखकर बुलाया नहीं जा सकता, उनकी पहचान उनहीं के हाँ और ना बोलने से होता है, महेंगे लोग महेंग कॉल के आन के बाद ही जल्द से जल्द CBI 8 कवाटर चला आया था, अभिजित का नंबर तो सब जान गए थे, लेकिन इसे अभी देखा सिर्फ एक ही इनसान ने था, और वो खुद चीफ थे, क्योंकि अभिजीत का फाइल उनहीं के पास गया था, जिसमें उसका फोटो था, CBI 8 कवाटर एक बड़े से दो मंजिले बिल्दिंग में फैला हुआ था, जिसके कई सारे ओफिसर्स काम करते हैं, चीफ का केबिन सबसे उबर था, और उनहीं के पास में एक मीटिंग रूम था, जहां आज मीटिंग होनी थी, अभिजित अंदर आता है, तो चारों तरस सार काम में लगे हुए थे, हर किसी के माथे पे चिंता, परेशानी साफ साफ दिखाई दे रहा था, हर कोई अपने अपने काम में डूबा हुआ था, कि तभी, ओ हेलो, कौन हो भाई, ये कोई धर्मशाला नहीं है, जो तुम यहां घुसे चले आए, चलो, चलो निकलो ये CBI का अफिस है, अचानक से एक अफिसर अभिजीत के सामने आ खड़ा हुआ, उसे देख अभिजित उसके चेहरे के जुनजलाहट को आराम से समझ गया था, अभिजित आराम से शांत स्वभाव से बोला, मुझे चीफ से मिलना है, उन्हें कहो की मैं आया हूँ, मैं कौन, तुम क क्या कही के राजा महाराजा हो, जिसकी पैरवी की जाए, चीफ के आगे, हान, सामने खड़ा ओफिसर चिरते हुए जुनजला कर बोला, उन्हें जाकर बोलो, और नहीं बोल सकते तो ये बता दो, कि मीटीन कहा चल रहा है, टाइम नहीं है मेरे पास, अभिजीत अभिजित लेकिन सामने खड़े आदमी का गुसा जैसे बढ़ने लगा था, तू है कौन, खैर, मैं अभी तुझे बाहर का रास्ता दिखाता, बलराम, एधर आ, और इसे बाहर का रास्ता दिखा, ये दोबारा यहां दिखना नहीं चाहिए, ओफिसर ने कहा, तो अभिजीत मुस्कु अभिजीत में आ चुका था, लेकिन अब वह कुछ करता, तब तक वहां चीफ आ पहुँचते हुए, अभिजित, वे देखते हुए अभिजीत को पहचान गए थे, ओफिसर तो अभिजीत नाम सुनते ही चौग गया था, कल से वह कई बार अभिजीत नाम सुन चुका था, अभिजीत को देखता है, जो अभिभी शान था, अभिजीत अपना सर थोड़ा सा खुला कर, ओफिसर के आँखों में देखते हुए कहता है, तो ओफिसर चलो मैं चलता हूँ, क्यों ठीक है ना, अभिजीत के शब्दों में तंज था, जिसे महसूश कर ओफिसर जबरदस्त अभिजीत मीटिंग रूम में आता है, जहां पहले से ही पांच ओफिसर बैठे हुए थे, अभिजीत एक अंदर आते ही सब उसे देखते है, और उसे ग्रीड करते है, थोड़ी ही देर में मीटिंग फिर से स्टॉट हो जाती है, इस बार अभिजीत बैठा हुआ सामने प्र जिस वजह से हम अभी इसे ढूंड नहीं पाए, दूसरी बात, आप इस वक्त यहां इस लड़की को देख रहे है, जिसे जब अरदस्ती कार के अंदर बैठाया जा रहा है, एक लड़की जो की वैन के अंदर बैठना नहीं चाह रही थी, तो वह दूसरी लड़की जिसने खुद को अच्छे से धाक रखा था, वह चाकू के जोर पर उस लड़की को अंदर बैठाने की कोशिश में लग रही थी, ओफिसर आगे कुछ और फोटोज दिखाता है, जिसके एक नौजवान आदमी जो काफी खुबसूरत था, जिसकी आखे नीली थी, वह राजा की तर किया गया है, यह इसी की जी एफ है, और यह सब कल हुआ है, हमें जल्द से जल्द इसे धूदना होगा, रुको, अभीजीत अचानक से बोला, तो वह ओफिसर उसे देखने लगा, तभी अभीजीत कहता है, तुम्हारा नाम क्या है, सर, मेरा नाम दिनेश है, और मैं आपके टीम में हूँ, मेर टीम मी, मतलब, मैं समझा नहीं, अभीजीत आश्चर्य से बोला, तभी वह ओफिसर कहता है, हान सर, हम सब एक टीम है, और हम मिलकर इस केस को सॉल्द करने वाले है, जिसके हेड आप है, I mean लीडर, उसने कनफरमेशन के लिए कहा, तो अभीजीत थोड़ सच सामने आ जाएगा, इस वक्त तुम ये बताओ, इस गाड़ी का, या इसके बैठे लोगों का कुछ पता चला, दिनेश, अभीजीत कहते हुए उसने नाम पे जरा जोर दिया, तो, दिनेश को लगा जैसे आज उसके इजजत में चार चांद लग गए है, सर हम बहुत जल पूरे CBI को परेशान कर रखा है, अभीजीत ये कहते हुए उट खड़ा हुआ, और बाहर चला आया, बाहर आते ही उसका मोबाइल गनगनाने लगा, उसने फोन निकाल देखा तो अर्चना का काल था, वह काल पिक किया, तभी दूसरी तरफ से हरबड़ी में आवाज आई, जल्दी से OTP दीजिए, मैंने सामान ओर किया है, टाइम नहीं है, OTP चला जाएगा, क्या, अभीजीत का मुँ एकदम से अजीब सा हो गया, OTP दीजिए, देर मत कीजिए, देखिए मेसेज गया होगा, आपने नमबर पे, घर में सामान नहीं है, तो मैंने ग्रोसरी से ओनला आइन ओर किया है, अभीजित एक शान्ती भरा आह भरता है, और फिर OTP के लिए जैसे ही मैसेज बॉक्स खोलता है, तो उसके होश उर जाते है, क्योंकि मैसेज पूरे 66,000 का था, यानि OTP देते ही उसके खाते से 66,000 किसी घुमनाम पंची की तरह उर जाने वाला था, बाहर आते ही उसका मोबाइल गनगनाने लगा, उसने फोन निकाल देखा तो अरचना का काल था, वह काल पिक किया, तभी दूसरी तरफ से हरबड़ी में आवाज आई, जल्दी से OTP दीजिए, मैंने सामान ओडर किया है, टाइम नहीं है, OTP चला जाएगा, क्या, अभीजीत का जीब सा हो गया, OTP दीजिए, देर मत कीजिए, देखिए मैसेज गया होगा, अपने नंबर पे, घर में समान नहीं है, तो मैंने ग्रोसरी से ओनलाइन ओडर किया है, अभीजित एक शान्ती भरा आह भरता है, और फिर OTP के लिए जैसे ही मैसेज बॉक्स खोलता है, तो उसक अभीजित ने अर्चना के आगे हार मानते हुए OTP दे देता है, अब जब दिल ही दे दिया तुम है, तो ये क्रेडिट कार्ट का OTP क्या करेगा? इधर अभीजित लियों से मिलने के लिए निकल चुका था, वह लियों को देखना चाहता था, कारण, कारण ये की खुद रनबीर ने लियों का जिक्र किया था, उससे यहां आने से पहले, और यहां आते ही हर कोई उसी का नाम लिया जा रहा था, अभीजित देखना चाहता था, कि आखिर ये है कौन, जिसके चर्चे हजार है, पर काम काम खोटे, माने आखिर कौन है, जो अपनी जीएफ तक को प्रोटेक्ट नहीं कर सकता और उसी के कमपनी के बाहर एक काली वैनाती है, और उसकी जीएफ, मीरा, को लेकर निकल जाता है अभीजित चाहता तो लियो को सर्च भी कर सकता था, लेकिन ये सब करना उसके फित्रत में कहा है, एधर लियो भी अकेला मीरा को दून नहीं पा रहा था, तभी उसे हेट कौटर से चीफ ने अभीजीत से मिलने को कहा था, अभीजित उसके उफिस चला आता है, और आते ही बीना किसी से कुछ कहे सबसे उप़ वाले केबिन की तरफ बढ़ जाता है, क्योंकि सबसे उप़ ही का ओफिस था, अभिजित लिफ्ट में आता है, तभी उसे कोई लिफ्ट में मिल जाता है, क्या हम एक दूसरे को जानते हैं, अंदर आते ही अभिजीत से सामने खड़ा आद तभी अभिजीत का फोन बज उठता है, हेलो, अभिजित सर, हमने लोकेशन ट्रैक कर लिया है, आपको अभी ही निकलना होगा, सैंड मी लोकेशन, और हा, इस बारे में चीफ को मत बताना, सर, लेकिन पर फोन वाला कुछ आगे कहता, तब तक फोन अभिजीत में डिसकनेक् सामने ही लियो का में ओफिस था, जिसे देख अभिजित अपना सर हिला देता है, और पीछे पलट फिर से लिफ्ट में आकर ग्राउंड फ्लो का बटन दबा देता है, आधे घंटे बाद, अभिजित एक जगह पे आता है, जहां का लोकेशन उसे बयूरो से भेजा गया था यही से कुछ लोग कई सारी लड़कियों को बिडेश टासकरी के के लिए भेजा जाना था, खबर थी की मीरा यहां होगी, जिस वज़े से अभिजित अकेला ही यहां चला आया था, लेकिन यहां आकर पता चला की यहां से लड़कियों को कही और शिफ्ट कर दिया गया था, और अब लोकेशन बदला जा चुका था, शायद उन्हें पुलिस और सीबी आई की खबर मिल चुका था, आसपास छान बिन करने के बाद जब अभिजित को ना कोई सुराग मिला और ना ही कोई पता तो वह गुसे में वसे ज़लाया हुआ सीबी आई बयूरो चला आया, जाले बदल जैसे पट पड़ा, तुम सब कर क्या रहे हो, हाँ, कोपी भी ध्यान नहीं दे रहा है, और तुम, तुम्हारे तो चर्चे पुरे अप में हैं, तो फिर ये नाकामी क्यों, क्या तुम्हारे लिए मेरी वाइफ को धूंगना इतना मुस्किल हैं? लियो ने उसे लगभग आरे तेंधे कर ही दिया था, अभिजित अपने कॉलर से उसका हाथ छुडाते हुए उसके आँखों में खौफ से देखते हुए बोला, नाकामी, लियो शाहब आपके जुबान ये मीठी बात अच्छी नहीं लगती हैं, खैर बता दू, इस वक्त रात के ग्यारा मेरी ड्यूटी सिर्फ पंच बजे तक की हैं, तो ये कॉलर पकड़ने से पहले सोच लिया करो, वरना लेने के देने पड़ सकते हैं। लियो इस सवाल का जावाब तलखी के साथ देते हुए कहा, मुझे किसी को कुछ कहने के लिए सोचने की जरूरत नहीं है, और तुम्हे रात हो या दिन ये नहीं भूलना चाहिए कि तुम इस वक्त किस के सामने खड़े हो और किस के लिए काम कर रहे हो। अभिजिन्थ हस दिया और हसते हुए उसके बातों का हवाईया उडाते हुए कहा, हाँ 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 हाँ, चलो यही सुनना था, तुम में घमंड और अकर भरा पड़ा है, बस दीखते सुन्दर हो, बाकी सब। अभिजित बातों को बिच में ही छोड़ दिया और तभी उसके फोन पे कॉल आने लगा, वो फोन निकाल जैसे ही कान के पास रखा, तभी। उसे जला के साथ साथ अभिजित पे गुस्सा भी आ रहा था, कि आखिर उसे इस वक्त मीरा को खोजना चाहिए था, बीवी, काम पे हूँ, मैं रक सिरियश केस सोलवे कर रहा हूँ, बस आ जाओंगा बहुत जल्द, ओके, मैं कुछ नहीं जानती, समझे आप, जूठे, एकदम से आवाज सा रह गया, वो अश्चर्य से बोला, अब इसमे में जूठा कैसे हो गे भला, अभिजित का मुह हैरानी से खुल गया था, अपनी बिकी की अजीब सी सिकायत को सुनकर, अर्चना कहती है, अच्छा ठीक है, आप जब तक नहीं आते तब तक मैं सौपिंग ही कर लेती हूँ, अभिजित का मुह खुल गया, वो हैरानी से बोला, अरे मेरी मा, मुझे रुलाएगी क्या, सौपिंग आईटी आई रत को कौन करता है, हाँ तो मुझे कई जाना थोड़े ही हैं, अर्चना मासूमियत से बोली, पर अब तक अभिजित का हाथ अपने पौ मैं कह रही हूँ, ऑनलाइन सोपिंग करने वाली हूँ, अर्चना फिर मासूमियत से बोली, थंड है चद्दर डाल के सोजाओ ना, यो मेरे पैसे को बरबाद करने पे, देखिए OTP, OTP, गया आपके फोन पे, अभिजित आगे कुछ बोल भी नहीं पाया था, कि अर्चना त दिल मोह को आ गया, तुम सौपिंग क्या आकर रही हो, अभिजित को अपने फोन पे कुछ यही 82 हजार का फिल करता नजरा रह था, जो उसके पुरे दो महीने की कमी थी, आप नहीं जानते हैं, भाभी कहती हैं, पती के पैसे उड़ाने में बड़ा मजा आता है, पागल और भाभी की बच्ची, पटी को क्या सोने के खान से उठा लाई थी, अभिजित हैरान था, और अब सोच रहा था कि वह अपनी फुल सी बीवी को भोली कहे, क्या खुद को ना समझ, क्या हुआ आपको, OTP दिजिये ना, अभिजित जलाया सा OTP दे देता है, और तब ही, बिना कुछ कहे अपना फोन पॉकिट में रख लेता है, उसके चहरे पे बारा बजे हुए थे, वह अपना सर्खो जाने लगा, और खुद से बोला, मैंने तो सुना था घर की लक्षमी बीवी होती है, ये तो कुछ और ही निकली, खैर घराने दो बीवी सबका हिसाब लिया जाएगा, अपने अंदाज में, इतना कहते हुए वह खुद में ही मुस्कुरा उठा, उसी वक्त हैचकर की टीम ने फिर से एक लोकेशन को ट्रैक कर लिया, और ये लोकेशन इस बार दीली के पोर्ट का था, जहा से जहाजो के जरिये सामान भेजे जाते हैं, दूसरी सनाया जला जाती हैं, चेदते हुए कहती हैं, बिलीव मी, I am not a liar, तो क्या हैं आप, सनाय चेद गई थी, वह अब वह से जा अपने बिस्टर पे बिखरा कंबल समेटने लगती हैं और कहने लगती हैं, बड़े आये इंगलिश जड़ने वाले, I am not a liar, बला बला बला, हुनम इतना बोल सनाया फिर से रंबीर के सामने आती है, आप आज से मेरे करीब मत आना, समझे आप, वना आपको छोड़ूंगी नहीं मैं रंबीर मुस्कुरा और सनाया के पतली सी दूद सो गोरी कमर में अपना हाथ डाल उसे खुद से चिपका लिया, सनाया के हाथ अपने आप ही उसके कंदे पे चले गए, रंबीर के आँखों में शरारत थी, सनाया उसके आँखों में एक तक देखने लगी, सनाया की धड़क ने फिर से तेज होने लगी, तभी रोने ने उसे अपने गोद में बिठा लिया, सनाया हर बढ़ाए, पर रनबीर शान्त था, दिल दोनों के करीब थे, रनबीर सनाया के बालों के कुछ लट, उन्हें उसके कान के पीछे करते हुए शरारत भरे अंदाज में गर्दन पे अपनी तरफ करता है, और अपना अंगूठा सनाया के होन्ठों पे रख इसे रब करते हुए कहता है, इन होन्ठों पे गुस्सा अच्छा नहीं लगता है, वाइफी, गुस्से का खटे से काफी गहरा रिष्टा है, इसे मैं अभी मीठा, शान्त किये देता हूँ, रनबीर इन बोल एकदम से सनाया के होंठों पे अपने होंठ रख दिये, सनाया चिहुन कुठी, सांसे भारी होने लगी, दिल तेजी से फुदिकने लगा, हाथ की पकड़ रनबीर के शट पे कस गए, और होंठों पे जोर आजमाईस होने लगी, रनबीर होली होली से वाइल्ड होत लिया सनाया हरबड़ाई पर रनबीर शान्त था दिल दोनों के करीब थे रनबीर सनाया के बालों के कुछ लट उन्हें उसके कान के पीछे करते हुए शरारत भरे अंदाज में गर्दन पे अपना नाक फिराते हुए कहा पास आने से मुझे कोई नहीं रोक सकता और तुम्हे इतना गुस्सा क्यों आ रहा है मैंने कोई जूट नहीं कहा वाइफी इतना बोल रनबीर सनाया के चहरे को अपनी तरफ करता है और अपना अंगूथा सनाया के होंठों पे रख इसे रब करते हुए कहता है इन होंठों पे गुस्सा अच्छा नहीं लगता है वाइफी गु पहुन कुठी, सांसे भारी होने लगी, दिल तेजी से फुदिकने लगा, हाथ की पकर रंबीर के शट पे कस गए, और होंठो पे जोर आजमाइस होने लगी, रंबीर होली होली से वाइल्ड होता जा रहा था, सनाया को पल के अपने आप ही बंध हो गई थी, सिर्फ दिल इस अच्छा खाना खा सके त्योहार में, इसलिए भगवान भी बिग जाते हैं बाजार में, ये शायरी हैं, अच्छा लगा था, कहीं से सुना था, इसलिए चेप दिया, बढ़ते हैं अपनी कहानी की तरफ, सनाया की सांसे उखरने लगी थी, रंबीर सनाया को पूरी तरफ त तो सनाया अपने हाथ सिने पे रख तेज चल रही सांसो को सभालने लगती हैं, उसी वक्त वक्त रंबीर को घुर भी रही थी, रंबीर सनाया के बालों पे अपना हाथ फेरने लगता हैं, जब सनाया को थोड़ी राहत मिलती हैं, तब वो रंबीर को दूर जटक उसके सनाया उसके आँखों में देखते ही उसके डर्टी प्लान को समझे गई, पास भी मताना मेरे समझे आप वाइफी, प्लीज, रनबीर मासूम सा फेस बना कर बोला नो, सोचना भी मत आप, समझे, किस विस अब आपको कुछ नहीं मिलने वाला सनाया एक हाथ से ना का इशारा करते हुए दुसरे हाथ से अपने लाल पड़ चुके होंटों को छुपाते हुए बड़ी मुस्किल से बोली क्योंकि रनबीर के आँखों में वह खुद के लिए जो फील कर रही थी, जो देख रही थी, उसके लिए भी खुद को रोकना मुस्किल था रनबीर का मोर बन गया, जिसे देख सनाया मुस्कुरा उठी, अचानक से रनबीर का फोन बाग उठा और उसने अपना फोन देखा, कुछ मैसेस था, जो किसी ने उसके पास भेजा था रनबीर का मुरजाया हुआ चेहरा फिर से खिल उठा, और उसने अपने जेब में फोन रख उठ खड़े होकर अपने बेटे को अपने कंधे में अच्छे से सुला लिया सनाया के पास आओ उसका हाथ पकड़ कहा, वाइफी, चलो आओ जाओ और तुम्री सारी सिकायते दूर किये देता हूँ सनाया शौक्त होकर उसके साथ चलते हुए पूछती है, कहा ले जा रहे है मुझे वाइफी कोई सवाल नहीं, बस मुझ पे भरोशा करो ओए चलो मेरे साथ, आज तुम्हे सबसे अच्छी चीज दिखाता हूँ सानाया चुप हो गई और उसके सह साथ चलने लगी, थोड़ी देर में रंबीर बेसमा तक आया, और कार का डोर अनलोक कर सनाया को सामने वाले सिट पे बिथा दिया रंबीर ने पहले से ही कार के अंदर एक बेबी सिट तयार करना लिया था, जिसमें राम सुला दिया, और खुद आकर फ्रंट सिट पे बैठ कर ड्राइव करने लगा दुसरी तरफ अभिजित मीरा को धूंधने में लगा हुआ था, रात बारा बजने को थे, मौका एक ही था, और अगर इस बार फेल हुए तो मीरा, लियो की जिन्दगी से हमेशा हमेशा के लिए दूर चली जाने वाली थी इधर रंबीर कार भगाए जा रहा था, आधी रात थी, सड के सुनसान, कार में बच्चा, आसपास का माहौल रात में कैसा होता है, ये सब जानते हैं, ऐसे में सनाया भी डर रही थी, एक तो उसके लिए शहर नया था और उपर से रंबीर के ऐसे बेबाग कार ड्राइव कर आसपास कोई नहीं था और नाही अंधेरे में कोई दूसरी गाडी आती हुई दिखाई दे रही थी, रंबीर कार ड्राइव करते हुए नॉमल गेर में कार को कर ड्राइव मोड में कर देता है, जिससे कार अपने आप ही चलने लगती हैं, और फिर सनाया को देख, उसकी सनाया तो इस वक्त सामने देखने में लगी थी, हालांकि वो ड्राइव लेस कार में बैट चुकी थी, जिसमें ड्राइवर होते हैं और साथ में आटोमेटिक ड्राइव का भी आप्शन होता हैं, रंबीर ने यहां आने से पहले ही एक रॉयल रॉयल कार मंगवा लिया था, और इस वक्त जिस कार में थे, ये वही कार हैं, डर नहीं रही हूँ मैं, आप घर चलिये बस, मुझे कही नहीं जाना, रंबीर मुस्कुरा दिया सानाया के जूट पे, रंबीर को मुस्कुराता देख सानाया जेब गई, उसने मोह बना लिया और उससे अपना हाथ छुडा थोड़ी दूर पर बैठ गई, मुझे आप से बात ही नहीं करनी, हुनम, सानाया बोल कर सामने विंडो से दूसरी तरफ देखने लगी, रंबीर मुस्कुरा दिया और फिर से कार ड्राइव करने लगा, थोड़ी ही देर में रंबीर कार पहारी के उपर ले आया और कार रोक खुद बाहर आकर सानाया को और अपने बेटे को बाहर निकाला, राम तो रंबीर के इधर उधर करने पर उठ गया था, सानाया सामने छोटी सी पहाडी के पिक से सामने रात की अंधेरी में जागमगाता दिल ही को देख आश्चरिय से बोली, हम यहां इतनी रात के क्यों आ आए हैं? रंबीर बिना कोई जवाब दिये सानाया को अपने साथ आगे लेकर चलने लगा, और कुछ दुरी पर आकर सानाया को कुछ दिखा, जिसे देखते ही सानाया हैरानी से रंबीर को देखने लगी, यह सब, आप आप ने किया, मेरे लिए, रंबीर मुस्कुरा दिया और कहा, कैसा लगा मेरे सरप्राइज, हुनम, इतना बोल रनबीर जुक कर सानाया के होंटों को छू लिया, सानाया हैरानी से अभी भी उसे देखे जा रही थी, सामने का नजारा इतना खुबसूरत था कि सानाया के पेट में तितलिया उड़ने से लगी थी, सामने एक छोटा सा मेट बिचाया हुआ था, और उस मेट को लैम्प के सहारे घेर दिया दिया गया था, साथ में फुल थे, जो लैप की हलकी रोशनी के खूब दिखा रहे थे, वहा का नजारा देख सनाया एक भर के लिए सब भूल गई थी, ये भी की रनबीर ने उसके होंटों को इन्ही क कुछ क्षणों में कई बार चूलिया था, चले, रनबीर ने सनाया के हाथ को अपने हाथ में थामते हुए बड़े प्यार से अडॉरबल वोईस में बोला तो, सनाया को जैसे होश में आए और रनबीर को देख चहरे पे शर्म की लाली चहरे पे बिक्षर सी गई, आँखों सनाया अपना सर उसके कंधे पे रख सामने देखने लगी, तभी कोई आया और एक चादर से पीछे से तीनों को धग दिया, सनाया तो बस रनबीर को ही देख रही थी, आज उसकी जिंदगी में ये पहली बार था, जब ऐसा कुछ हो रहा था, तभी दो और लोग आये और उ लग ही लग रहा था, सनाया सामने देखती है, तभी जोर का धमाका होता है, जिससे सनाया दर कर उसके सिने में छुप जाती है, रनबीर उसे दके समाइल करते हुए सामने देखने का इशारा करता है, उसका बेटा राम भी सामने देखते हुए अपनी छोटी छोटी उंगल सामने कोई आतिस बाजी नहीं हो रही थी और ना ही कुछ ऐसा, लेकिन जो हो रहा था, वो सनाया के लिए बेहत खास था, सनाया अपनी फटी पड़ी आँखों से सामने देखने लगती है, सामने बहुत बड़ा प्रोजेक्टर लगा था, एक लड़का, एक लड़की का हाथ पके घुटनों के बल बैठा है, उसी के पास एक नर्ष एक ननहे से नौजात शिशु को लिए खड़ी है, यह विडियो सनाया ने जब राम को जन दिया था, तब का है, उसके साथ विडियो अचानक से बदल जाता है, और अगले ही पल एक और विडियो आ जाता है, जिसमे रनबीर सनाया के सामने घुटनों के बल बैठा हुआ था और उसके हाथ में अंगूठी थी, वो मुस्कुराते हुए सनाया को देख रहा था और सनाया आश्चर्य से हैरानी से फटी पड़ी अपनी आँखों से उसे देख रही थी, यह विडियो क्लिप जब रनबीर ने सन में भीन्च ले, उसकी आंके डब्ध बाई, वो मुद कर रनबीर को देखती हैं, तो रनबीर उसे ही देख रहा था, शान्द चेहरे पर इस वक्त मुस्कराहट के सिवा कुछ ना था, एक लड़का, एक लड़की का हाथ पके घुटनों के बल बैठा है, उसी के पास एक न वीडियो आ जाता है, जिसमें रनबीर सनाया के सामने घुटनों के बल बैठा हुआ था और उसके हाथ में अंगूठी थी, वो मुस्कुराते हुए सनाया को देख रहा था, और सनाया आश्चर्य से हैरानी से फटी पड़ी अपनी आँखों से उसे देख रही थी, ये रनबीर को जोर से अपने सिने में भीन्च ले, उसकी आंके डब्धबा आई, वो मुद कर रनबीर को देखती हैं, तो रनबीर उसे ही देख रहा था, शान्द चेहरे पर इस वक्त मुस्कराहट के सिवा कुछ ना था, पहार के उपर बनाया रनबीर का इतना अच्छा, वो सब सनाया को अंदर ही अंदर गुद गुदा रहा था, राम सनाया के गोद में ही सो गया था, लेकिन सनाया अपना सर रनबीर के कंधे से टिकाये हुए सामने देख रहा, रनबीर के चेहरे पर हलकी मुस्कान था, वो बार बार अपना सर मोर कर सनाया को देख लेटा, दोनों के अंदर डिम रोशनी जल रही थी, रात का समय और ठंडी हवा का फुहार सनाया और रनबीर को जैसे एक करने पर तुला था, रनबीर ने बेबी सिट पे अपने बेटे को अच्छे से सुला धिया था, सनाया उसे ही देख रही थी, सनाया के चहरे पे संतोश था, रनबीर ने आज उसे काफी खुश कर दिया था वाइफी, रनबीर बोला, इस बार उसके शब्दों में एक अलग ही नशा था जिसे सनाया महसुश कर अंदर तक शीश उठी थी रनबीर सनाया के खुले कमर से होकर धीरे-धीरे अपनी नजरे ऊपर ले जाते हुई गले पे रोग दिया आप आप, ससिस, मुझे महसुश करो, रनबीर सनाया को बोलने से रोग दिया उसने एक बटन दबाया और कार का पर्तिसियन उन हो गया सनाया की धकने तेज होने लगी र Batterन बीर अब अपने हून्ट सनाया के के गंधे पे रख उसे चूम लिया एक ठंड सी सितलर की फुहार सनाया को महसूस हुई सनाया के दोनो हाथ उसके कंधे पे चले गए और उसने जोर से उसके कंधे पे अपने हाथ जमा दिये रन्बीर उसे कंधे पे अपने होंट धीरे धीरे चलाते हुए गले पे आया और सनाया के सारे बाल दूसरी और कर वो फिर से गले को चूमने लगा अब सनाया की आहे निकलने लगी थी रन्बीर का छूना उसे रोमान चित किये जा रहा था थिदे देर ऐसे ही रहने के बाद उसने सनाया से अलग हो उसकी मखमली कमर में हाथ दाल उसे अपने गोद में बिठा लिया सनाया की एक आह निकली और रन्बीर के चहरे पर सरारत वाली मुसकान बिखराया सनाया की नजरे रंबीर के नजरों से जैसे ही मिली तो उसे अपने अंदर गुदगुदी सी होने लगी रंबीर के आँखों में आज खुमारी चाया हुआ था आँखों में एक अलग ही नशा था सनाया के होंट काम रहे थे, जीस पे रनबीर ने अपना शक्त अंगूठा रखा, जिसे महसुष कर सनाया की आँखें अपने आप ही बंध हो गए, रनबीर होंटो को रब करता रहा और उसके गले में हाथ डाल अपने करीब कर उसके होंटो को अपने होंटो के गिरफ्ट में ले लिया, सनाया एकदम से आँखों खोल उसके आँखों में जाकने लगी, बिना किसी जिजखके वह भी अब रनबीर का साथ देने लगी, दोनों की आहे तेज होने लगी, कुछ ही देर में दोनों एक दुसरे में खो गए, दूसरी तरफ लखनाउ, ये लड़ाई तुम दोनों की हैं, मैं इसके बिच में नहीं आ सकता हूँ, लेकिन, क्या उसने सही किया, इतने दिन होने को हैं और पिहू का कुछ पता नहीं, हाँ, मैं मानता हूँ, अपनों के मरने के, और उनके बदले के आग में, मैं अंधा हो गया था, इसके लिए मैं माफी कभी नहीं पात कान में डाल लो, तुम जिंदा हो इसकी वज़े मेरी बहु हैं, और आगे भी जिंदा रहना चाहते हो, तो बस वो करो, जो सही है, आप मुझे धमकी दे रहे हैं, नहीं, सिर्फ आगाह कर रहा हूँ, क्योंकि, कहते कहते उनका गला जरा सा भरो हो आया, क्योंकि मैंने अपनी वाइफ खो दी, मेरी बीबी मेरे ही सामने दम तोड़ गई, और तुम जानते हो, इसकी वज़े कही न कही तुम भी हो, उद्धरन, उनकी गोद में खेला हूँ, मैं, आपको क्या लगता है, मैं उन्हें मार कर चैन से रह पाहूंगा, यहां, यहां मेरे दिल में, उसने अपने दिल पे उंगली रख आगे कहा, उनके लिए रोता है, मैं नहीं जानता, पर बच्पन में मेरे पापा और आप दोस्त थे, जब मेरी मा नहीं होती थी, तब आंटी ही मुझे अपने पास रखती थी, आपने सही कहा, उद्धरन, कहते ही उसके आँख पता नहीं क्यों पर, मैं जिन्हें प्यार करता हूं, वे मुझे छोड़ कर चले जाते हैं, पहले मेरी गुडिया, फिर मा और पापा, और अब आंटी, शायद पिहू भी मुझे कभी ना मिले, लेकिन मैं आखिरी कोशिश करना चाहता हूं, हमेशा अकेला, रहा, पैसे कमा इतने की, यू चुटकियों में बड़े-बड़े कमपनी को खरीच सकता हूं, पर, एक कमी रह गई, मैंने प्यार नहीं कमाए, अधुरा रह गया मैं, मैं, अब उसका गला रुंद आया था, उसके शब्द भराने लगे थे, ये दोनों राम और गौरव थे, आज कमपनी का फेरवेल था, तो गौरव को भी आना पड़ा, क्योंकि वह भी अब राम के कमपनी के कुछ परसेंट का हिस्सेदार है, दोनों के अंदर कई दिन से बहुत से बाते थी, जो खटक रही थी, दोनों ही अपने अपने दर्द में थे, राम, आज गौरव को एक बच्चे की तर रोता देख रहे थे, कितना अजीब होता है ना, रिष्टे की एहमियत उसके ना होने पर पता चलता है, गौरव खुद को हलका करने के लिए एक गहरी सांस लेता है, और फिर आगे कहता है, मैं जितने के चक्कर में हार रहा हूं, लगातार, बार बार, अब लगता है, जुना, सच कह रहा हूं, उस दिन पहली बार मुझे लगा कि मैं भी फैमली हो, मा, डैड हो, बेहन हो, भाई हो, सब हो, पर देखिये, हर पड़ाव पर मैं एक एक कर सब खोता गया, और आज आपके सामने अकेले बैठा हूं, गौरव भाहरे गले के साथ कहा, राम चुप थे, क्योंकि आज उन्होंने एक नए गौरव को देखा था, जो परिवार के बिना बढ़ा हुआ है, जिसके पास कुछ नहीं, जब परिवार ही ना रहा तो पैसों का क्या करेंगे, गौरव ने अपने जेब से सिगरेट निकाला और अपने होंठों के बिच दबा लिया, आप उसका ध्यान रखना, गौरव ने कहा, तो राम उसे देखने लगे, तुम अच्छे हो तो, ऐसे ही रहो, सब ठीक हो जाएगा, तुमने बहुत कुछ खोया हैं, ओमिध हैं, आगे से वो करोगे जो सही होगा, तुम्हरे लिए भी और तुम्हरे आसपास रहने वाले के लिए भी, राम इतना कहकर उठा गए, और उसे एक नजर देख वहा से निकल गए, गौरव वही बैठा रहा, उसकी आँखें बंद थी, उसके चहरे पे दर्द भरी स्माइल आ गई और उसने कहा, अंकल, अब खोने को कुछ हैं, तो पाने की चाहता ने अंदर जन ले लिय हैं, वो इतना बोलकर, अपना फोन निकाल किसी से बात करने लगा, दिल्ली, अभिजित, मीरा को बचाने में काम्याब रहा था, इसा और वानी जो की लियों के साथ पढ़ती थी, और कभी लियों ने ईशा से प्यार किया था, आज उसी ने उसके प्यार को बेचने की कोशि की, इशा ने मीरा का सौधा कर दिया था, और आज रात उसे जहाज के जरिये अवैद रूप से दुसरे देश ले जाना था, अभिजित को टिप मिलते ही, वो सब के साथ मीरा को बचाने चला आया था, काफी लोगों को छोटे आई, और कई घायल हुए, इन सब में लियों क को भी चोटाई और एक गोली उसके बाजू को छू कर निकल गई, इतना सब होने के बाद, आखिर लियों ने मीरा को धूर ही लिया, लेकिन तभी इशा ने मीरा के गरदन पर चाकू रख उसे मार देने की धमकी देने लगी, ये सब अचानक से, जिस वज़े से मीरा को सभा पालने तक का वक्त नहीं मिला था, इशा ने जल्दबाजी में चाकी ऐसे रखे हुए थी, कि मीरा का गला बार बार उस चाकी से सट रहा था, और देखते ही देखते मीरा के गले से खून आने लगा, चाकी की धर ने मीरा के गले को रगगर दिया था, मीरा की आँखे बंध होने लगी थी पीछे कई घंते से कैद में होने और खाना ना खाने की वजह से उसे कमजोरी होने लगा था और ईशा के चाकू लागाते ही मीरा की बची उची जवाब दे गई थी ईशा ने मीरा का सौधा कर दिया था और आज रात उसे जहाज के जरिये अवैद रूप से दुसरे देश ले जाना था अभी जित को टिप मिलते ही वो सब के साथ मीरा को बचाने चला आया था काफी लोगों को छोटे आई और कई घायल हुए इन सब में लियो को भी चोट आई और एक गोली उसके बाजू को छू कर निकल गई इतना सभालने तक का वक्त नहीं मिला था ईशा ने जल्दबाजी में चाकी ऐसे रखे हुए थी कि मीरा का गला बार बार उस चाकी से सट रहा था और देखते ही देखते मीरा के गले से खून आने लगा चाकी की धर ने मीरा के गले को रगगर दिया था मीरा की आँखे बंध होने लगी थी पीछे कई घंते से कैद में होने और खाना ना खाने की वजह से उसे कमजोरी होने लगा था और ईशा के चाकू लागाते ही मीरा की बची उची जवाब दे गई थी तभी अचानक से एक गोली चले की आवाज आई और पूरा जगह गोली की आवाज से गूंज उठा ये गोली बंधूक से निकल चुका था और उसकी रफतार इतनी तेस थी कि ईशा को समहालने तक का मौका नहीं मिला और गोली सीधे उसे शरीर में घुसा सब चौक कर ईशा के पीछे देखने हैं तो सब हैरान रह जाते हैं क्योंकि वहाँ वही इसा की सबसे अच्छी दोस्त खड़ी थी उसके हाथ में बंदूक था और गोली उसी ने चलाई थी वानी के आँखों से आनू निकलने लगे जब ईशा के हाथ से चाकू छुट कर गिर गया ईशा लड़ खड़ाती हुई जमी पे आंदे में गिरी तभी वानी उसके पास दोर का चली आए ईशा, सौरी, मुझे माफ कर दो एशा उसके पास घुटनों के बल बैट, फूट फूट कर रोने लगे इस वक्त उसके वानी के हुंठो पर सिर्फ माफी थी और कुछ नहीं वानी सुरू से ही ईशा को रोकना चाहती हती, क्योंकि वह जानती थी कि ईशा जो भी कर रही है, वह गलत है, ईशा को लियो ने पांच साल पहले प्रोपोज किया था, लेकिन ईशा ने ये कह के उसे नकार दिया, दिल ही के सबसे चर्चित पोल पर जहां हर रोज लड़के लियो की भीड़ लगी रहती है, ईशा ने वहाँ ये कहकर लियो को थपपर मार दिया था, कि तुम्हरी हैसियत नहीं मुझसे प्यार करने की, लियो को ये बहुत बुरा लगा, लियो को लगा कि ईशा जिस तरफ उसके इसा रहती है, तो वह उससे प्यार करती हैं, लेकिन गलत सोच रहा था ईशा सिर्फ पैसे से प्यार करती थी और आज भी उसका वही है लियो पांच साल बाद बड़ा आदमी बन कर लोटा लियो बदल चुका था इसा उसके लाइफ में दूर दूर तक कही भी नहीं थी पर अचानक से वह उसके लाइफ में आधमकी जब की लियो को उस वक्त तक मीरा भागई थी और मीरा को भी लियो से प्यार हो गया था ये बाद इसा को अच्छा नहीं लगा और उसने बदला लेना चाहा और आज उसी का नतीजा है कि इसा मौत के मुह में हैं कहते हैं इनसान को अपने ही कर्मों की सजा मिलती हैं और वही इशा के वानी भी ये नहीं करना चाहती थी बार बार उसे समझा समझा कर थक चुकी थी पर अब आगे बाकी जिन्दगिया खराब ना हो आगे किसी को तकलीफ ना हो इसलिए उसने इशा पे गोली चला थी क्योंकि चार को बचाने के लिए एक पे गोली चलाना कोई बुरानी नहीं हैं अगर वह इंसान ही इन सब का कारण हो तो ईशा आखिरी सांस ले रही थी लियो उसके पास आया और उसे देखने लगा तुमने खुद का क्या हाल बना लिया ईशा कह दूर चली जाती ये सब करने की क्या जरूरत थी देखो कहा किस मोर पे आ गई हो लियो ने कहा लियो को भी कही ना कही इसा के लिए बुरा लग रहा था वो कहते हैं ना कि एक इनसान अपनी अच्छाई में बुरे को भी अच्छा मान लेता हैं इसा ने जो कुछ भी किया लियो उसे भुलाने के लिए भी तैयार था लेकिन तब तक जब तक की ईशा सिर्फ उसके साथ बुरा कर रही थी, जब उसने मीरा को नुकसान पहुचाने की सोची, लियो के अंदर जो भी इशा के लिए थोड़ा बहुत वो क्या कहते हैं, हमदर्दी बचा था, सब खत्म हो गया, थोड़ी दुली पे खड़ा अभिजित ये सब देख रहा था, उसने हेट को वाटर में इनफॉर् सेक्सेस्फुल रहा, कुछ ही देर में पुलिस की टीम ने ईशा और वानी को वहा से ले गई, इधर मीरा को लेकर लियो अपने साथ निकल गया था, अब सब ठीक था, मीरा को ठीक देख उसे लगा सब ठीक है, पर असली प्रोबलम अब सुरू होनी थी, दरसल मीरा के गले पे बड़ा कट आ गया था, जो इसा के चाकू गले पे रखने से लगा था, लियो ने ततकाल के लिए उसके एक साफ रुमाल बांध दिया था, पर कार में बैठी मीरा की सांसे अचानक से उखरने लगी, तो लियो उसे देख घबरा गया, मीरा, मीरा, तुम ठीक हो, मीरा, मीरा की हथेलियों को एक साथ से पकड उसे जगाने की कोशिश करने लगा, इन सब में उसे रास्ते का ध्यान ही नहीं रहा, और अचानक से एक बड़ी गाडी के सामने आ जाने से कार का बैलेस बिगड गया, रात का वक्त था और रास्ता सुनसान, गाडी पास के एक बड़ सांसे लिए जाहरी थी, उसके गले में बंधा रुमाल बुरा खुन से सन गया था, ये सब देख लियों की बेचैन और डर एक साथ बढ़ने लगा, वो गुसे में और दर्द में इधर उधर देखने लगा, कार अब आगे बढ़ने के हालत में नहीं थी, मीरा की सांसे धीर चलते हैं, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूनगा, लियों ने कहा, और इधर उधर देखने लगा, दोनों तरफ से उसे किसी दूसरी वाहन के आने की आसनका नहीं लग रहा था, मीरा अचानक से उसके हाथ को पकड़, तेरी से बृतिंग करने लगी, जिसे देख लियों के आँखों से आसू निकलने लगते है, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था, इतना सब कुछ होने के बाद, अब वो अपनी जान को खोना नहीं चाहता था, मीरा, कुछ नहीं होने दूनगा तुझे, लियों दर्दमे में बोला, उसका गला भर आया था, तभी अचानक से किसी कार के हौन सुनाई देता है, लियो उस और देखता है, जहां से एक कार तेजी से चली आ रही थी, लियो दोड़ कर कर बिच रास्ते में जा खड़ा हुआ, कार में बैठा सक्स, अचानक से किसी आदमी को सामने आने से देख ब्रेक लगाता है, जिससे कार घसीतती हुई, ल तुम ऐसे नहीं कर सकती, ओठो मीरा, हम अभी हॉस्पिटल चलते हैं, मैं तुम्हे कुछ नहीं होने दूँगा, लियो ने कहा, और इधर उधर देखने लगा, दोनों तरफ से उसे किसी दूसरी वाहन के आने की आसंका नहीं लग रहा था, मीरा अचानक से उसके हाथ को प मीरा, कुछ नहीं होने दूँगा तुझे, लियो दर्दमे में बोला, उसका गला भर आया था, तभी अचानक से किसी कार के हौन सुनाई देता है, लियो उस और देखता है, जहां से एक कार तेजी से चली आ रही थी, लियो दोड़ कर कर बिच रास्ते में जा खड़ा अचानक से किसी आदमी को सामने आने से देख ब्रेक लगाता है, जिससे कार घसीटती हुई, लियो के ठीक पैरो के दो इंच के पास रुखती है, कार काफी तेजी से चला आ रहा था, पर लियो को देख ड्राइव करने वाले ने समय रहते ब्रेक लगा दिया था, वरना कौन, सर मैं लियो, प्लीज मेरी मदद कीजिये, नहीं तो मरी वाइफ, मर जाएगी, प्लीज, लियो के चेहरे पे चिंता, घबराहट देख कार वाले ने जट से गेट खोल कार से बाहरा गया, कहा है तुमरी वाइफ, दोनों दोड़ कर मीरा के पास आए, तो कार वाले ने मीरा को उठा जल्दी से कार में बैठाने के लिए कहा, दोनों ने मिलकर मीरा को कार के अंदर बैठाया और गारी तेजी से पास के ही हॉस्पिटल की तरफ चल पड़ी, कार के अंदर लोकेटर स्क्रीन पे सबसे नजदी की हॉस्पिटल का लोकेशन लगा दिया था, और हॉ कुछ छोड़ वह अंदर भागा, कार के अंदर ड्राइवर सिट पे बैठा शक्स, सामने अपने पास बैठी बीवी से कहता है, वाइफ ही मैं अभी आया, तुम यही रहो, मैं अभी आ जाओंगा, ये और कोई नहीं रनबीर था, रनबीर लियो के मुह से उसका नाम सुनता ही उसे पहचान गया था, और तभी उसने मदद करने की सोची थी, सनाया जो की अपने बेटे को गोद में लिये हुए थी, वह कहती है, मैं भी आपके साथ चलती हूँ, रनबीर ज्यादा सवाल नहीं करता और सनाया के साथ हॉस्पिटल के अंदर चला आता है, दूसरी तरफ, अर्चना अभी तक सोई नहीं थी, उसे अभिजित के आने का इंतजार था, इसलिए वह हॉल में ही सोफे पे बैठी हुई थी, तब ही उसे घर के में डोर खुलने का आभाश होता है, सनाटे से भरी रात में अगर हवा भी तेज चले तो सुनाई दे जाती है, फिर तो ये गेट के चरचराहट का साउंड था, अर्चना अपने फोन पे अपनी पकड मजबूत कर लेती है, कौन है, अभी आप है, लीज आप मुझे ऐसे दराई ये मत, अर्च अर्चना दोबारा बोलती है, पर इस बार भी हाल वही होता है, अर्चना के माथे पर अब पसीना आने लगा था, दर से पैर कापने लगे थे, और आँखों में डर की लहर दोडाई थी, तभी अचानक से उसके आँखों के सामने कोई माचिश जला देता है, जिसे देख, अर्चना घबरा कर डर से चीख पड़ती है, कमर में डिम रोशनी थी, जिसके कारण अर्चना डर जाती है, अर्चना को डर से कापता देख, लख्ट बुझ जाता है और अचानक से चारो तरफ रोशनी फैल जाती है, अर्चना के नाक, कान सब लाल हो गए थे, डर से हाथो में पसीना आ गया था तभी किसी के हसने की आवाज अर्चना को सुनाई देती हैं अर्चना नजरे उठा कर देखती हैं तो सामने अभिजित खड़ा हसे जा रहा था अर्चना उसको देख गुसे में चिद जाती हैं और उसके पास आाकार गुसे में उसके सेने पे हाथ मारने लगती है अचानक से अभिजित अर्चना के हाथ को पकड़ उसे दिवार से सटा देता है और खुद अपने बोडी के सहारे अर्चना को दबा उसके दोनों हाथों को होल्ड कर उपकर के एक साथ से दिवार के सहारे दबा देता है छोड़ो मुझे कितने बुरे हो आप ऐसे को अर्चना के खुले कमर पे ले जाकर सहलाता है तो अर्चना की सांसे थमसी जाती हैं। अर्चना के खुले कमर पे चला लगता है जिसे महसुश कर अर्चना की आँखें एकदम से बंद जाती हैं। अर्चना हैरानी से फोन को देखती हैं। अर्चना उससे छूटते हुए कहने लगी, आप नहीं आये तो मैं क्या करती, सौपिंग करने लगी, अर्चना के जवाब को सुन, उसके होंठों पे अपने होंठ रख देता है, और थोड़ी देर जोरदार किस के बाद उसे देखता है, अर्चना के गाल शर्म से लाल पड़ सुनकर, वो चिदते हुए बोलती है, तो इसमें आपकी गलती है ना, मैं तो खर्च करूंगी और करूंगी, बहुत ज़्यादा करूंगी, आप देखना, अर्चना के मासूमियत भरी बाते सुनकर अभिजीत मुस्कुरा देता है, और उसके गाल पे अपने होंठ सहलाते तुम्हारा ही तो है सब कुछ, मैं और मेरे पैसे सब तुम्हारे ही तो है, तुम जो चाहो करो, पर आज के इतने खर्चे का हिसाब तो देती जाओ, अभिजीत के कहते जी अर्चना आश्चर्य से उसे देखने लगती है, जैसे की वो सोच रही हो, कैसा हिसाब, लेकिन अर्चना शर्माते हुए बोली, अभिजीत उसके होंठो को तरफ जुकते हुए बोला, नहीं, मैं तो करूंगा, ऐसा वैसा, अर्चना, अभिजीत के कहने पर मासूम सा फेस बना कर उसे देखने लगती है, तभी अभिजीत उसके सौफ्ट से होंठो को अपने शक्त होंठ के गिरफ्ट में लेकर सौफ्टली किस करने लगता है, अर्चना, अभिजीत के सौफ्ट किस में खुद को भूलने से लगी थी, अभिजीत का ये अपना स्टाइल था, इस वक्त रात थी, पर अभिजीत को इन सबसे कोई फर्क नहीं पढ़ रहा था, ये भी नहीं की प्यार का नया नया खुमार, दिन हो रात, कुछ दिखाई नहीं देता है, दूसरी तरफ, हॉस्पिटल में, लियो ने मीरा को एडमिट कर दिया था, करीब एक घंटे के बाद डॉक्टर बाहर आय और सब कुछ ठीक है का बोल चले गए, रनबीर के कारण आज मीरा की जान बच जाने पर काफी खुस था, वो रनबीर से कहता है, ठैंक्स, अगर आप नहीं होते तो शायद आज मेरी मीरा मेरे पास नहीं होती, मैं सुक्र गुजार हूँ आपका, बताए आपको क्या चाहिए इसके बदले में, आप जो चाहे मैं दे सकता हूँ, रनबीर ये सुनकर मुस्कुराया और बोला, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरा एक काम करना होगा तुम्हे, मेरे साथ लखनव चलना पड़ेगा, रनबीर के कहते ही लियो, रनबीर को अजीब निगाहों से देखने लगा, नहीं, मैं तो करूंगा, ऐसा वैसा, अर्चना, अभिजीत के कहने पर मासूम सा फेस बना कर उसे देखने लगती है, तभी अभिजीत उसके सौफ्ट से होंठो को अपने शक्त होंठो के गिरफ्ट में लेकर सौफ्टली किस करने लगता है, अर्चना, अभिजीत के सौफ्ट किस में खुद को भूलने से लगी थी, अभिजीत का ये अपना स इस वक्त रात थी, पर अभिजीत को इन सबसे कोई फर्क नहीं पढ़ रहा था, ये भी नहीं की अर्चना इतनी रात होने के बाद अलसाई हुई होगी, नींद के आगोश में जाने को बेकरार होगी, पर अब मानों जैसे दोनों ही अपने महबबत के समुंद्र में होते लग और सब कुछ ठीक है का बोल चले गए, रनबीर के कारण आज मीरा की जान बच गई थी, लियो जो की मीरा की जान बच जाने पर काफी खुस था, वो रनबीर से कहता है, ठैंक्स, अगर आप नहीं होते तो शायद आज मेरी मीरा मेरे पास नहीं होती, मैं सुक्रगुजार आपका, बताएए आपको क्या चाहिए इसके बदले में, आप जो चाहे मैं दे सकता हूँ, रनबीर ये सुनकर मुस्कुराया और बोला, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरा एक काम करना होगा तुम्हे, मेरे साथ लखनव चलना पड़ेगा, रनबीर के कहते ही लियो रनबी इल शेयर होल्डर का सीयो, लियो हाथ मिलाते हुए बोला, तो रनबीर सनाया और अपने बच्चे को उससे मिलवाता है, थोड़े ही देर में लियो के घर से उसकी मा और उसके दादा के साथ साथ उसके दुस्त और इसका बड़ा भाई विस्वाश आ जाता है, इधर लियो और रनबीर अकेले में बाते करने लगे थे, देखो मैं, यहां तुमसे ही मिलने आया था, लेकिन इस तरह से हम मिलेंगे, यह अंदाजा नहीं था, हुनम, कब आना है, नेक्स्ट मंथ, तब तक तुम अपनी बीवी का ध्यान रखो, हुनम, जो भी हो, तुमने कहा कि मुझ तुनहरी मदद करनी है, तो मैं तैयार हूँ, सुक्रिया, मुझे इसी की उम्मीद थी, आच्छा मैं चलता हूँ, सुबह हो गया है, और तुमली बीवी जल्दी ठीक हो जाएगी, बार बार बीवी शब्द सुकर लियो थोड़ा हिचकी चाते हुए कहता है, दर्शल हमारी अभी शादी नहीं हुई है, उद्धरन, रनबीर मुस्कुरा कर कहता है, नहीं हुआ तो हो जाएगा ना, पहले साड़ी कर लो, और फिर आना, मैं तो कहता हूँ, हनिमून लखनव में ही क्यों नहीं बना लेते हैं, तुम बनारश से अपनी नई जिन्दगी का आगास कर सक उद्धरन, लियो हस देता है, तो रनबीर उसके कंदे को दबाते हुए मुस्कुरा देता है, रनबीर सनाया और अपने बेटे के साथ घर के लिए निकला जाता है, अजीब इनसान है यार, पर हैं कौन ये, लियो सोचने लगता है, तभी उसके पास बिस्वाश आता है और कुछ सोचते हुए रनबीर के बारे में पूच कर कहता है, अभी अभी जो इनसान तुमसे मिल कर गया है, वो चला गया, हाँ तो भाई अभी अभी, क्या आप पहचानते हैं उन्हें, लियो कुछ सोचते हुए सवाल करता है, तो विस्वाश उससे कहता है, हाँ, आर-एस का आपोरेशन का बादशा है, बस इतना समझ लो, चलता फिरता तोप है, विस्वाश ये कहते हुए कुछ दिन पहले के आये कुछ पेचीदा खबरों के बारे में सोचने लगता है, जो उसे खुपिया तोर पर मिला था, क्या बोल रहे हैं, मैं कुछ समझा नहीं, लियो हैरत में डूबा सवाल करता है, तो बिस्वाश उसे बताता है, बिग टेबल के बारे में सुने हो, हा न, पर उससे इसका क्या लेना देना, लेना देना है, क्योंकि यह राम सिंगानिया का बेटा है, अंडरवल्ट से हैं और बिग का असली वारिश, बस इतन बिस्वाश का कहना था कि लियों की आँखें चौड़ी हो जाती हैं। उसे एकदम से कुछ धूदली धूदली चीजे याद आने लगती हैं। कुछ दिन पहले की ही बात हैं। जब एक अकेला आदमी सबसे बड़े लीडर यानी आड को मार गिराया था। ये बात सब जानते थे पर ये नहीं की उसे मारा किसने हैं। क्योंकि इन बातों को सिर्फ अंडरवल्ड तक ही सिमित रखा गया था। ये वही हैं। रनबीर इसी ने आड मारा था। तो भाई फिर मैं इसे पहचान क्यों नहीं पाया। आश्चर्य में दुबाल लियो कहता है। तो उसे समझाते हुए विस्वाश कहता है। क्योंकि इसका असली नाम रनबीर नहीं है। इसकी पहचान राम सिंगानिया से हैं और इसका असली नाम पाता बस ऐसा समझ ले ये एक ही हैं पर इसके दो रूप है। रागव सिंगानिया लियो आश्चर्य से पूरी बात सुनने के बाद नाम दोहराता है। वैसे क्या बोल रहा था ये कुछ कहा क्या विस्वाश उससे पूचता है। हान लियो कुछ सोचते हुए खुद में ख हुआ हुआ था। उसके बहों में अर्चना बच्चे की तरफ लिप्टी सुकून की नींग में थी। सूरज अपने सर पर था। कड़ी धुप शिसे से होकर दोनों के चेहरे पे आठा हैं तो अर्चना अपने आँखों को मसलते हुए जाग देती हैं। अर्चना का समसाती जिस वजह से अभिजित भी जाग जाता हैं। क्या हुआ? अभिजित अपने बाहों में अर्चना को भरते ही कहता हैं। उठिये, सुबह हब गई हैं। अर्चना उससे छूटने की कोशिश करते हुए कहती हैं। थोड़ी देर और ना, बीवी, बस थोड़ी देर, अर्चन अर्चना उसे गौर से देखने लगती हैं। देखते ही देखते कब उसके हाथ अभिजित के चहरे पे चले जाते हैं। उसे पता ही नहीं चलता। अभिजित को परेशान करने में अर्चना को मजासा आने लगा था। वह मुस्कुराने लगी थी कि तभी अभिजित जटके से अर्चना के उपर आ उसके दोनों हाथों को दबा, उपकर तकिये के पीछे कर देता है। अर्चना एकदम से चौक जाती हैं। उसकी आँखे ए